Current affairs के पीछे प्लीज़ माइंडलेस ही मत भागिए। मैं चार चीज़ें पढ़ता था कि यार मेरा सब कवर हो जाए current affairs में जो भी हो रहा है, रिवीजन मिसिंग था। तो जो मैं पढ़ भी रहा हूँ वो रजिस्टर कहीं ना कहीं होके वो निकल जा रहा था, क्योंकि अब तो क्वेश्चंस जो है सेकंड डिग्री पे आ रहे हैं, सीधा नहीं आएगा। जीएस का जो पेपर होता है सौ क्वेश्चंस दो घंटे, आप एग्जाम में जाके एकदम फ्रीज हो गए कि यार समझ नहीं आ रहा, डर गए, डर निकाल दो प्लीज़। ये डर है जिसकी वजह से मैं। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम suyash kumar singh है। UPSC 2023 में मेरा Rank 159 आया है और इसके पहले UPSC 2021 में मेरा Rank 262 था। Uh, मैंने uh, अपना ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन IIT Delhi से chemical engineering में किया है। मैं बेसिकली कानपुर उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ और मैंने थोड़ा सा कॉर्पोरेट सेक्टर में भी एक्सपीरियंस लिया हुआ है। तो आज मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ अपनी preparation के दौरान की थोड़ी सी लर्निंग्स जो आपको थोड़ा सा हेल्प कर सकें आपकी जर्नी में, because मैंने खुद से कोचिंग एक्चुअली जीएस की नहीं ली है, मैंने ऑप्शनल की ली थी बट जीएस की नहीं ली है। तो मैंने बहुत ज़्यादा टॉपर्स की जो टॉक्स होती हैं उससे बहुत ज़्यादा लर्न किया, उससे बहुत सारी चीज़ें मैं लिखता था, देखता था कि यार ये करते हैं ये लोग, ये करते हैं, ऐसे करते हैं और ऐसे नहीं करते हैं। तो मैं भी इस टाइप का, क्योंकि UPSC प्रोसेस थोड़ा सा अपडेट भी होता रहता है टाइम के साथ, UPSC tries to change itself, क्योंकि ताकि कोई ऐसा फिक्स फॉर्मूला ना हो जाए कि यार ये करना है तो निकल जाएगा। तो अल्टीमेटली तो आपको खुद सोचना है, बट लोग अपना एक्सपीरियंस जो है उसके, उसको शेयर करके आप मे बी इससे कुछ आपको हेल्प हो सके, तो वो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो इसमें मैं आपके साथ शेयर करूँगा जो तीन स्टेजेस हैं एग्जाम की, Prelims, मेंस और इंटरव्यू, उसमें कुछ डोज एंड डोंट्स कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। फिर कुछ जनरल चीज़ें हैं, क्योंकि preparation ठीक है, Prelims मेंस इंटरव्यू है, बट साल तो पूरा चलता है और कई बार क्या है एवरेज ड्यूरेशन एग्जाम के preparation की दो से चार साल है। तो उन उस उसमें टाइम मैनेजमेंट कैसे और क्या मतलब बेसिक चीज़ें हैं जो आपको करनी ही चाहिए, जो आपको सक्सेस जल्दी दिलवा सकती हैं, तो वो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो सबसे पहले बात करते हैं Prelims की। अब Prelims एग्ज़ाम ऐसा है कि वो सबसे ज़्यादा ट्रिकी हो गया है आजकल, और मैंने आ, ये मेरा फिफ्थ अटैम्प्ट था एक्चुअली। तो मैंने फर्स्ट अटैम्प्ट में मेरा Prelims zero point six six marks से नहीं हुआ था। उसके बाद से मेरे चार Prelims लगातार क्लियर हुए हैं एंड अच्छे से क्लियर हुए हैं, मतलब कट ऑफ से दस पंद्रह नंबर ऊपर ही रहता है हर बार, और फॉरेस्ट का भी क्लियर होता है। तो I can मतलब टेल you कि थोड़ा सा कुछ चीज़ें हैं जो अगर आप करेंगे तो you can be more confident in prelim stage. तो पहला पॉइंट मैं बोलना चाहूँगा कि अभी जो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है कि सी सैट को बिल्कुल इग्नोर मत करें, क्योंकि C SAT is being used as an eliminating paper. तो आप सी सैट को भी थोड़ा सा टाइम दें, और स्पेशली उसकी मैथ्स थोड़ी टफ आई थी लास्ट ईयर, और इंग्लिश पे थोड़ा फोकस कर सकते हैं। अब इंग्लिश में क्या है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस ज़रूर लगाइए इसके UPSC के, सी सैट के, क्योंकि UPSC का सोचने का तरीका कि वो किस फ्रेम ऑफ माइंड से आपसे कॉम्प्रहेंशन पूछ रहे हैं, उनके उनके आंसर्स मोस्टली किस तरह के होते हैं इन्फरेंस वाले कॉम्प्रहेंशन में, तो वो आपको पिछले कुछ सालों के पेपर आप लगाएंगे तो आपको बहुत अच्छा उससे आइडिया लग जाएगा कि वो किस टाइप की कॉम्प्रहेंशन पूछती है और किस टाइप के आंसर्स उसमें एक्सपेक्ट करती है।
और रही बात मैथ्स की, तो अगर आपको लगता है आपका सी सैट थोड़ा वीक है तो आप कोई बुक उठा ले उठा सकते हैं सी सैट की जो क्वांट की होती है, उससे जो बेसिक पहले प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन से बेसिक टॉपिक्स देख लीजिए कौन से हैं और उसको आप इंडिपेंडेंटली उसके कंसेप्ट अपने क्लियर कर लीजिए, थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लीजिए। एंड uh, मैं तो एडवाइस करूँगा इसको थोड़ा सा पहले ही कर लीजिए। ऐसा Prelims के एकदम पास करेंगे तब तो ऑलरेडी जीएस का इतना ज़्यादा हमारे ऊपर प्रेशर रहता है, तो सी सैट अपना एटलीस्ट मेंटली उसका स्ट्रेस नहीं होना चाहिए, ताकि आप अपना जो एनर्जी है वो आखिरी के जो फ्यू मंथ्स होते हैं बिफोर Prelims उसमें अपना जी एस वन जो है, अपना जनरल स्टडीज़ है, उसमें आप डाल सकें। दूसरी बात आती है कि जीएस का जो पेपर होता है सौ क्वेश्चंस दो घंटे, उसमें क्या करना है। तो पहली चीज़ है उसके लिए कि आपको बहुत स्टेबल माइंड रहना है, आपको परेशान नहीं होना है वहाँ पे, ताकि वो जो दो घंटे आपको मिले हैं और आपने जितनी preparation की थी करी है तो उसको आप उस दो घंटे में बहुत अच्छे से यूज़ कर पाओ, एकदम कूल माइंड से हर क्वेश्चन को अपना बेस्ट दे पाओ। उसमें कुछ टिप्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। पहला है कि मॉक पेपर्स ज़रूर लगाइए, मॉक क्वेश्चंस कुछ भी उठा लीजिए, आप कोई टेस्ट सीरीज़ चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं, आप चाहे तो मार्केट से ले सकते हैं पेपर्स, क्वेश्चन पेपर्स, और उसको प्रॉपरली अपने आप को टाइम करके उसको करिए। अब आ, मैं क्या करता था, मैं पेपर को प्रॉपर मैंने एक मेथड डिवाइस किया था मॉक पेपर करने के दौरान कि मैं तीन रीडिंग्स में पेपर को करता था। फर्स्ट रीडिंग में क्या है, हम सारे क्वेश्चंस देखेंगे लेकिन सिर्फ उन्हीं को टच करेंगे या उसमें आंसर मार्क करेंगे जिसका मेरे को पक्का आंसर पता है, मेरे को पता है कि हाँ ये मेरे को मैंने पढ़ा है और मेरे को ये पता है। तो फर्स्ट रीडिंग हमने क्वेश्चन वन से हंड्रेड तक पूरा फर्स्ट रीडिंग किया हर क्वेश्चन का, और उसी में उसमें मार्क किया जो हमें आ, मेरे को बिल्कुल पक्का पता है। अब इसमें ये चीज़ भी मार्क करनी है कि ये क्वेश्चन हो गया है मेरा, तो जब हम सेकंड रीडिंग पे आते हैं तो जो क्वेश्चन हो गए उस पर तो ऐसा नज़र भी नहीं डालनी है, क्योंकि दो दो सेकंड भी आपके बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब सेकंड रीडिंग में क्या है कि आ, अच्छा हाँ, जो फर्स्ट रीडिंग है उसमें जैसे तीन स्टेटमेंट्स हैं, चार स्टेटमेंट्स हैं किसी एक क्वेश्चन में, तो उसमें से भी इंडिविजुअली आप जो पढ़ रहे हो उसको, तो आपको पता है या फिर वो सही है या गलत है, तो वहाँ पे भी उस पर थोड़ा सा कुछ मार्क लगा दीजिए, क्योंकि कुछ भी आप पढ़ रहे हो और उसका जो रिजल्ट आ रहा है whether you know it और नॉट, तो उसको वहीं मार्क कर दो कि जैसे मेरे को पता है कि ये स्टेटमेंट गलत है या ये स्टेटमेंट सही है, तो उसको थोड़ा सा टिक कर दो। भले आपका वो पूरा क्वेश्चन नहीं हो रहा, बट एटलीस्ट जो कोई भी छोटा स्टेटमेंट देखने में भी आप थोड़ा सा टाइम लगा रहे हो, वो आपको अगली रीडिंग में भी उस पर फिर से टाइम नहीं लगाना है। फिर आप सेकंड रीडिंग में आओगे तो कुछ तो क्वेश्चंस हो गए, अब उनको छोड़ दो, अब बाकी क्वेश्चंस आप फिर से पढ़ो और उसमें कुछ कुछ स्टेटमेंट्स आपने ऑलरेडी पढ़े होंगे, दिमाग में थोड़ा सा हमें थोड़ा एक्सरसाइज होता है, दिमाग आधा पौना घंटा हो जाता है तब तक, तो कुछ कुछ आंसर्स आप बेटर आने लगते हैं कि अच्छा हाँ ये सही लग रहा है, वो लग रहा है। तो सेकंड में फिर आप थोड़े से कॉन्फिडेंट हो, जिसमें भले आपको सारे स्टेटमेंट्स नहीं आते, लेकिन अगर आप सेवेंटी फाइव परसेंट भी श्योर हो तो आप उसको मार्क कर सकते हो। This is second reading. फिर इतना करते करते आपका मतलब more than one and half hours, one point four five hours तो हो ही जाएगा। फिर आते हो आप थर्ड रीडिंग में। तो मेरा जैसे मैं क्या करता हूँ, मैंने पिछले चार Prelims दिए हैं, मैंने ऑन एन एवरेज सेवेंटी टू से सेवेंटी सिक्स क्वेश्चंस के बीच में करे थे। तो मेरी ऐसी थोड़ी रिस्क अवर्स Strategy है कि मैं उसमें से जो मेरे को लगता है कि ये सही है वही लगाता हूँ।
और ये मैंने मॉक्स के थ्रू, मतलब मल्टीपल मॉक्स के थ्रू Strategy को डेवलप किया था कि मेरा एटलीस्ट ये व्यू है, मेरी पढ़ाई के हिसाब से मैं इतने सवाल कर लेता हूँ और सही से उसको अप्लाई कर लेता हूँ तो मेरा कट ऑफ के ऊपर ही आ जाएगा। फिर अगर आपका उतना भी नहीं हो पा रहा है तो थर्ड रीडिंग में फिर से कुछ क्वेश्चंस होते हैं जिसमें आप थोड़े डाउटफुल हो, फिफ्टी फिफ्टी हो जिसको कहते हैं, तो थर्ड रीडिंग में आप फिफ्टी फिफ्टी वाले क्वेश्चंस पे थोड़ा सा एजुकेटेड गेस लगा सकते हो, क्योंकि तब तक आपको ये पता है कि यार मैंने फर्स्ट रीडिंग में इतने क्वेश्चंस कर लिए हैं, सेकेंड में इतने कर लिए हैं, तो थोड़ा भी जैसा मैं यूजुअली करता हूँ अपने मॉक्स में उसी हिसाब से किया है तो मेरा हो जाएगा, मतलब मैं सेफ हूँ। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि मॉक्स में जो आप कर रहे हो ये वाली चीज़, first reading, second reading, third reading, please उसको बाद में एनालाइज ज़रूर करो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं सारे क्वेश्चंस का मैं ऐसे एक्सेल में डालता था और देखता था कि यार मेरा फर्स्ट रीडिंग में मैंने इतने सवाल किए और उनमें से इतने सही हुए उतने गलत हुए, तो मेरे को अपनी रीडिंग्स का पता था कि फर्स्ट रीडिंग मेरी काफ़ी एक्यूरेट है भाई, अबव नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन मेरे सही हो रहे हैं। तो वो Strategy जो है, और फिर सेकेंड में कि मेरा यार जो एरर रेट है वो कम है, मतलब ठीक ठाक उसमें भी चल रहा है, सेवेंटी परसेंट तो सही हो रहे हैं। तो वो आपको क्या है रैंडम गेसिंग या माइंडलेस कि आप एग्जाम में जाके एकदम फ्रीज हो गए कि यार समझ नहीं आ रहा, डर गए कि यार भाई क्या क्या करूँ समझ नहीं आ रहा, दिमाग एकदम प्रेशर ले लिया, तो आप उससे बच जाओगे। आप एक प्रॉपर फ्रेमवर्क लेके आए हो, आप उसको अप्लाई करोगे और आप बहुत कूलली उस एग्जाम को करोगे, क्योंकि ultimately it's a competitive exam, आपको बाकियों से अच्छा करना है। जैसे इस बार आपने देखा कट ऑफ इतना कम है, तो मैं लास्ट टाइम गया था जब Prelims देने, मैं शिमला में था, मैं ट्रेनिंग कर रहा था, मैं वहाँ पे गया Prelims देने, तो मैंने क्वेश्चन देखा कि इतने सारे एग्जैक्ट मैचिंग वाले आए हैं, तो पहले मेरे को हंसी आ गई पेपर में, क्योंकि मैं तो मतलब मेरा फिफ्थ अटैम्प्ट था, I have given मतलब this was my fifth prelims. तो मैंने कहा यार ठीक है, मेरे को डर तो नहीं लग रहा, बट मेरे को पता है बाकी लोग डर जाएंगे इसको देख के, तो मुझे बस नॉर्मल अपना उसी चीज़ को अप्लाई करना है और मैं पक्का मेरा कट ऑफ तो क्लियर हो जाएगा। तो मैंने वही किया और uh, मेरा अच्छे से क्लियर भी हुआ। तो this is something जो आपको एग्जाम में करना है। और एग्ज़ाम से पहले तो वही है कि जो मेन बुक्स होती हैं आपकी, मैंने जैसे लक्ष्मीकांत और हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम, एंशिएंट मिडिवल के लिए एन सी आर टीज़ और एनवायरनमेंट के लिए शंकर विद थोड़ा सा ऑनलाइन रिसोर्सेज का यूज़, और इकोनॉमिक्स में मैंने मृणाल सर के वीडियोस देखे थे, उसने मेरे को बहुत ज़्यादा हेल्प किया। उसके अलावा मार्केट में बहुत सारी current affairs की कंपाइलेशन होती है, उसमें मैं ज़रूर आपको ये शेयर करना चाहूँगा कि current affairs के पीछे प्लीज़ माइंडलेस ही मत भागिए। ये गलती मैंने फर्स्ट अटैम्प्ट में करी थी कि मैं मतलब बहुत स्ट्रेस ले रहा हूँ यार कि current affairs में इतना कुछ है कैसे कवर करूँ, तो मैं चार चीज़ें पढ़ता था कि यार मेरा सब कवर हो जाए current affairs में जो भी हो रहा है, कहीं ये डेली क्विज लगा रहे हैं, कभी उसका कंपाइलेशन पढ़ रहे हैं, अखबार भी पढ़ रहे हैं, तो लेकिन रिविजन मिसिंग था, तो जो मैं पढ़ भी रहा हूँ वो रजिस्टर कहीं ना कहीं होके वो निकल जा रहा था। तो नेक्स्ट अटैम्प्ट से मैंने क्या किया कि एक फिक्स अपने सोर्सेस फिक्स कर लिया है कि current affairs की मैं ये वाली मैगजीन पढ़ूंगा साल भर की, और उसकी उसी को दो बार रिवीजन अगर मैंने कर लिया तो जो भी आएंगे क्वेश्चंस current affairs के, मैं उसको तो भाई ठीक है फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तो सही कर लूँगा, क्योंकि मैंने उसको रिवाइज किया है, एटलीस्ट जो पढ़ा है उसमें से आए तो वो तो गलत नहीं होना चाहिए। And this is the key, current affairs पे ये वाली चीज़ plus static static portion books आपकी जो मतलब ट्रेडिशनल टॉपिक्स हैं, पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, आपका ज्योग्राफी, इसमें कंसेप्ट्स हैं, आपने एक बार क्लियर कर लिया, ज्योग्राफी नहीं चेंज होनी, हिस्ट्री नहीं चेंज होनी, इकोनॉमिक्स से बेसिक कंसेप्ट वो पूछते हैं, current affairs करो आप लेकिन बेसिक कंसेप्ट पूछते हैं, तो वो आप एक बार बहुत अच्छे से क्लियर कर लो उसको।
और उस पर फोकस करो, वहाँ से Prelims निकलता है। आप बहुत मतलब सिक्योर फेस अपने आप को सिक्योर महसूस करेंगे आप कि मेरा हो जाएगा। ऐसा आप current affairs के ऊपर भागोगे आप कभी सिक्योर फील नहीं करोगे, क्योंकि current affairs का कोई लिमिट नहीं है। हर कोचिंग और हर कोई दे रहा है आपको current affairs. तो प्लीज़ सोर्सेज को फिक्स करिए। और तीसरी चीज़, अब ये ट्राइडेंट है, पहला है स्टैटिक, स्टैटिक बुक्स कि उसको बहुत अच्छे से चाटना है। मतलब लक्ष्मीकांत वगैरह इतनी मैंने चाट ली थी उसके बाद कि मतलब किसी भी लाइन से आप सवाल बना दो तो मैं बता सकता हूँ, ठीक है। और वो पता होना चाहिए, क्योंकि अब तो क्वेश्चंस जो है सेकंड डिग्री पे आ रहे हैं, सीधा नहीं आएगा, लेकिन उस क्वेश्चन को डील करने के लिए आपको पता होना चाहिए क्या लिखा हुआ है। सेकंड चीज़ है current affairs. Current affairs के सोर्सेस फिक्स कर दीजिए और फिक्स करके उसी का दो बार रिवीजन कर लो, उसमें से जो सवाल आएंगे एटलीस्ट उतना कर लेना, ठीक है। और थर्ड होता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। ये मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगता है, ये मैंने भी किया था कि जैसे एनवायरनमेंट है, ज्योग्राफी है, इनके कुछ कंपाइलेशंस आप ले आइए एटलीस्ट पिछले दस सालों का, और थोड़ा सा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लीजिए कि यूपीएससी किस टाइप से क्वेश्चंस पूछता है और किस टाइप के आंसर्स उसमें होते हैं, क्योंकि यूपीएससी के भी कुछ फेवरेट चीज़ें हैं जिनको वो बार बार पूछता रहता है या उस टाइप के आंसर्स वो एक्सपेक्ट करता है। तो ये तीन चीज़ें अगर आप अच्छे से करेंगे तो आपका Prelims आप ज़रूर सेफ फील करेंगे। अब हम बात करते हैं इंटरव्यू स्टेज की। इंटरव्यू स्टेज बहुत इंपॉर्टेंट है और 275 मार्क्स का होता है। और इसमें मतलब जैसे मैं आपको अपना पर्सनल बताता हूँ, मैंने फर्स्ट इंटरव्यू दिया था, मेरे 162 थे। सेकंड इंटरव्यू दिया 184, इंक्रीज ऑफ 22 मार्क्स, और इस बार मेरे 205 आए हैं, तो again an increase of 21 marks. अब आपको जीएस या किसी और पेपर में इतने बढ़ाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती, बट इंटरव्यू जो है वो थोड़ा सा रिलैक्स्ड फेज होता है और आप एक्चुअली कुछ चीज़ें करके उसमें अपना स्कोर बढ़ा सकते हो। तो मैं डिस्कस करना चाहूँगा। पहली चीज़ है कि इंटरव्यू एक दिन में preparation नहीं होती है, इंटरव्यू के लिए महीनों की थोड़ी सी preparation चाहिए, because interview का नाम अगर आप देखेंगे तो interview is called personality test. तो ठीक है, आप वहाँ पे current affairs पढ़ के जाते हैं और आपसे पूछी जाती हैं चीज़ें, लेकिन ultimately they are looking for your personality, कि आपकी पर्सनालिटी से क्या झलकता है जब वो आपसे वो सवाल जवाब कर रहे हैं। तो पहली चीज़ मैं बोलूँगा कि डैफ, डैफ जो है उसको बहुत इंटेलिजेंटली बनाइए। उसमें आप जो कुछ भी लिख रहे हैं, एक एक वर्ड आपको उसके बारे में सब कुछ पता होना चाहिए, जितना आप मतलब कर सकते हैं। जो मेन चीज़ें हैं, आपको लगता है इंटरव्यूअर के दिमाग में ये चीज़ें आएंगी इस चीज़ को पढ़ के, तो उस चीज़ को ज़रूर पढ़िए। और जो चीज़ें हैं जहाँ पे थोड़ा डिस्क्रिप्शन रहता है, जैसे हॉबीज़ है, हॉबीज़ एक एरिया है जहाँ पे थोड़ा सा आप अपनी हॉबीज़ अच्छी डेवलप भी कर सकते हैं या उनको लिख सकते हैं जो इंटरव्यूअर को पसंद आएगी, लेकिन प्लीज़ अच्छे से उसको तैयार करिए और एक्चुअली आप जिस चीज़ के बारे में पैशनेट है उसको लिखिए, तो वो आपको ज़रूर हेल्प करेगा। सेकेंड होता है कि पर्सनालिटी टेस्ट है, तो कॉन्फिडेंट रहना कि क्वेश्चन वहाँ पे आपको नहीं भी आता है। जैसे इस बार मेरे साथ हुआ, मेरे को दो तीन क्वेश्चंस नहीं आते थे, तो मैं सिंपली बोल दिया कि sir I do not know this, और मैं बहुत स्टेबल रहा। मतलब पूरा डिमीनर जो है हमारा वो स्टेबल रखना है हमें। ये आप डेवलप कर सकते हो मॉक इंटरव्यूज़ के थ्रू। डिफरेंट कोचिंग्स के इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम्स होते हैं, आप प्लीज़ उसको ज्वाइन करेंगे। आप दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा मॉक्स, अपने मेंस के बाद ही शुरू कर दीजिए, वो बेस्ट है, क्योंकि आपको थोड़ा टाइम लगेगा अपनी पर्सनैलिटी पे काम करने में, और ये एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, तो इसमें ऐसा नहीं कि सिर्फ interview is the end of it, तो वो आप लॉन्ग टर्म में करेंगे तो ज़रूर आपको हेल्प करेगा। तीसरी चीज़ है इसमें कि एग्जाम के लिए तो हम स्पेसिफिक तैयारी करते हैं कि यार मुझे वहाँ पे आंसर लिखना है, बट उसके अलावा भी you should have an open mind, क्योंकि अल्टीमेटली कल को आपको काम करना है तो you should have a perspective, you should have an opinion on things. तो जब आप सिलेबस तो ठीक है, आप न्यूज़पेपर भी पढ़ रहे हैं, उसके अलावा भी कुछ just look for some books, थोड़ा बुक्स पढ़िए, अपने आप को थोड़ा सा ओपन रखिए, अपना माइंड थोड़ा क्यूरियस रखिए, तो वो चीज़ आपकी इंटरव्यू में ज़रूर दिखेगी और आप अच्छा उसमें परफॉर्म कर पाएंगे। अब मैं कुछ जनरल चीज़ें बताना चाहूँगा। एक चीज़ मैं ज़रूर बोलना चाहूँगा जो मेरे मतलब बहुत मेरे एक बहुत की लर्निंग है मेरी UPSC प्रोसेस के दौरान, वो है कि द नीड ऑफ मेंटरशिप। जैसे मैंने आपसे शेयर किया कि मेरी फाइव स्टेजेस की और फाइव अटैम्प्ट्स की ये UPSC जर्नी थी, जिसमें पहले Prelims नहीं फेल हुआ, कभी ये हुआ, कभी वो हुआ, बट वो रिजल्ट आ नहीं पा रहा था जल्दी से। जबकि मैंने बहुत टॉपर टॉक्स देखी, मार्केट में पूरा मटेरियल अवेलेबल है, जो चाहो वो खरीद के ला सकते हो आप, बुक सारी अवेलेबल है, बट वो दिक्कत कहाँ आती है? अब मुझे लगता है कि मेंटरशिप मेंटरशिप बहुत ज़रूरी है, आपको गाइडेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कोई आपको सही चीज़ बता पाए, कोई आपको एक्स फैक्टर दे पाए, क्योंकि पढ़ सभी रहे हैं आठ से दस घंटे, एटलीस्ट जो सीरियस हैं सारे लोग पढ़ रहे हैं, सबके पास वही बुक्स हैं, सबके पास वही कंटेंट है, अखबार सबके पास है, इंटरनेट सबके पास है, लेकिन लोगों को ये अंडरस्टैंडिंग नहीं हो पाती कि उन्हें क्या एग्जैक्टली करना है। तो इस चीज़ में मुझे लगता है कि अगर आपका कोई ट्रस्टवर्दी मेंटर हो, कोई गाइड हो जो मतलब UPSC प्रोसेस कर चुका है, और जैसे मैं आपको बताता हूँ कि आ, मैं यही उसमें कोविड के अराउंड मेरा थर्ड अटैम्प्ट हो चुका था, नहीं हुआ था, तब मेरे एक फ्रेंड के थ्रू मैं सचिन जैन सर से मिला, और सर आईआरएस रह चुके हैं और इंश्योर आईएएस अभी सर बच्चों को थोड़ा हेल्प करते हैं उसके थ्रू। तो मैं सर से मिला था तब पर्सनली, और उन्होंने मुझे बहुत सारी ऐसे पर्सपेक्टिव दिए कि एक ऑफिसर बनने के बारे में कि क्या होता है, कैसे आपको सोचना है, क्योंकि वही चीज़ पढ़ते हुए भी अगर आप उसको एक अलग माइंडसेट से अप्रोच करोगे तो आपको बेटर रिजल्ट्स देगा। और प्लस वो आपको कुछ ऐसी चीज़ें एग्जाम के बारे में, क्योंकि पढ़ते तो आप ठीक हो बट एग्जाम में कैसे परफॉर्म करना है जिससे आपका आउटपुट मैक्सिमम निकल के आ सके। तो ये सारी कुछ चीज़ें हैं जो मेंटरशिप आपको एक नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकती है, आपको एक्स फैक्टर दे सकती है। तो आपके अराउंड अगर ऐसे लोग हों जो आपको लगता है कि वो एक एबल मेंटर हैं, आपको कुछ ऐड कर सकते हैं, आपको अच्छा बता सकते हैं, तो आप उनसे अप्रोच करिए। मैंने तो सचिन सर से जैसे काफ़ी मुझे हेल्प मिली थी, तो आप उनसे भी आ, मतलब आ, मिल सकते हैं, वैसे बहुत अच्छे हैं वो। आ, तो ये मेंटरशिप का रोल है, या मेरे को भी आप सोशल मीडिया पे अप्रोच कर सकते हैं आ, इस टाइप की डाउट्स के लिए। सो फ्रेंड्स, ये मेरा UPSC का पूरा जर्नी था जो अब it's it has come to a close, और मेरा बस ये पर्पस था कि मैं आपको कुछ ऐसी बातें बता पाऊँ और कुछ ऐसी लर्निंग्स शेयर कर पाऊँ जिससे आपको मे बी कहीं ना कहीं एक हेल्प मिले उस प्रोसेस में, क्योंकि मुझे पता है कि मेहनत सब कर रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हो और आप एक्चुअली स्ट्रगल कर रहे हो, आप लड़ रहे हो, आप रोज़ उसको उस पर फोकस कर रहे हो। कभी कभी उसमें ऐसा भी लगता है कि यार मैं क्यों कर रहा हूँ, मैं कैसे कर पाऊँगा और कैसे होगा, क्या होगा आगे, होगा कि नहीं होगा। बट ये मैं आपसे जो मैंने शेयर किया है कि इस चीज़ को ओवरकम कैसे करना है, इसको ओवरकम करना है कि हार्ड वर्क करना है, उतना अटैच्ड नहीं होना है उस चीज़ से, क्योंकि आप अपने ऊपर वर्क कर रहे हो यार। India is growing, India is going to be a very you know a modern country by the middle of the century और बहुत डेवलप होने वाला है, हर चीज़ अच्छी होने वाली, कॉर्पोरेट सेक्टर बूम कर रहा है। तो आप बिल्कुल भी इनसिक्योरिटी में मत आओ कि यार मेरा नहीं होगा या होगा नहीं होगा। आप बस सही चीज़ों पे वर्क करो, आप अपने आप को डेवलप करो, डरना छोड़ दो, डर निकाल दो प्लीज़। ये डर है जिसकी वजह से मैं फिफ्थ अटैम्प्ट के बाद आपको ये बता रहा हूँ रादर देन सेकेंड अटैम्प्ट या फर्स्ट या थर्ड। तो ये डर निकाल दो, फेलियर का डर निकाल दो। अगर आप इंजॉय करोगे प्रोसेस को, बहुत अच्छे से इंजॉय करोगे, अपना हार्डवर्क दोगे, तो आप ज़रूर सक्सेसफुल होगे। एंड थैंक यू, ये मेरा एक्सपीरियंस था and I wish the best for all of you कि आप UPSC नहीं किसी भी फील्ड में रहें, अपना बेस्ट करिए, एक अच्छे इंसान बनिए, बहुत अपने आप को ग्रो करिए और आप हर जगह मचाएंगे फिर। Thank you.
हेलो एस्पिरेंट्स, हम में से बहुतों का सपना है आईएएस ऑफिसर बनना, लेकिन ये जर्नी बहुत मुश्किल है। हम preparation कहाँ से स्टार्ट करें, कौन सा स्टडी मटेरियल यूज करें, कोचिंग लें कि नहीं, हमारे मन में बहुत क्वेश्चंस हैं, लेकिन हमारे पास शायद गाइडेंस पाने का जरिया नहीं है। और इसलिए बहुत एस्पिरेंट्स ने जोश से रिक्वेस्ट किया कि क्या josh Talks एस्पिरेंट्स को हेल्प कर सकते हैं उनकी इस जर्नी में। josh Talks पर बहुत ब्यूरोक्रेट्स और अनेक टीचर्स और कोचिंग्स आती हैं अपनी कहानी सुनाने। josh Talks ने उन्हें रिक्वेस्ट किया कि क्या ये कोचिंग्स जोश की फैमिली से बात करेंगे और हमारे डाउट सॉल्व करेंगे। डाउट्स जैसे कि preparation स्टार्ट कैसे करें, कोचिंग लें कि नहीं, कौन सी कोचिंग लें, ऑफलाइन या ऑनलाइन, कौन से स्टडी मटेरियल यूज करें, क्या कोचिंग फीस में कुछ माफी हो सकती है। तो एक कोचिंग और मान गई है, KSGIS अब हमें कांटेक्ट करेंगी और हमारे क्वेश्चंस को आंसर करने में हमारी हेल्प करेगी। हम KSGIS से अपने सारे डाउट्स पूछ सकते हैं और घर बैठे अपने क्वेश्चंस को आंसर कर सकते हैं। इसके अलावा josh Talks ने KSGIS से ये भी बात की और रिक्वेस्ट की कि क्या वो जोश की फैमिली के लिए अपनी फीस में कुछ डिस्काउंट कर सकते हैं। आज मुझे बहुत ही खुशी है हम सबके साथ ये शेयर करने की कि वो मान गए हैं। josh Talks और भी टीचर से रिक्वेस्ट कर रहा है कि वो जोश के स्टूडेंट्स को घर बैठे फोन पर गाइडेंस और इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें। तो नीचे एक फॉर्म दिया गया है, अगर हम चाहते हैं कि हमें इस इंस्टीट्यूट से फोन आए तो हम अपने नाम और नंबर शेयर कर सकते हैं। आपको जब फोन आए तो ये मेंशन करना मत भूलना कि आप जोश फैमिली के पार्ट हैं, ताकि आपको फीस पर एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल पाए। Best of luck to all the aspirants. जोश हमेशा हमारे साथ खड़ा है। जय हिंद।